हेलो फ्रेंज, वेलकम टो इंडियन किचन, आज हम बनाने चारे हैं पनीर बॉल्स, हिल्दी भी है, बहुत सारी वेजेटेबल्स है, आपके बच्चे अगर वेजेटेबल्स नहीं काते हैं, इस तरह से उने वेजेटेबल्स खिलाइए, और बहुत ही अच्छा स्टाटर है, बनाते हैं, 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 अपने चॉइस की वेजटीबल्स डालेंगे मैंने यहाँ पर चॉप्ड कैबज लिया है ग्रेटेड कैरेट चॉप्ड अनियन अपनहीं खाते हैं तो स्किप कर सकते हैं चॉप्ड कैप्सिकुम कोरियंडर लीव्स थोड़ा सा मिंट की लीव्स क्रश करके लिए है चिली फ्लेक्स अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लीट कीजिए मैं एक चोथाई चापचली हूँ ग्रीन चिली थोड़ा स्पाइस अगर पसंद करते हैं तो चुटकी भर काली मिर्ची और नमक स्वादा नुसार अब इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लीजिए इस तरह से हमारा मिक्स तयार है अब हमने दो चम्मच कॉन फ्लार लेकर पानी में मिलाकर इस तरह की एक स्लरी तयार की है हमारे इस मिक्स्चर को लेके हम चोटी-चोटी बॉल्स बनाएंगे अब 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 अपने चाल इस का कोई भी शेप दे सकता है देखिए इस तरह एसे हम सबभी बॉल्स रड़ी कर लेंगे बाइट साइस की बॉल्स बनाएंगे अज़ा स्टार्टर भी इसे सर्फ कर सकते हैं इस तरह से हमने बॉल्स प्रिपेर कर ली हैं अब इन बॉल्स को हम कॉन फ्लार की सलरी में डिप करेंगे दिखिये इस तरह से और हमारे पास bread crumbs है उनमें हम इनको रोल कर देंगे इसी तरह ऐसे और बॉल्ल हम यह हमारे पास वर्मी सेली है अगर आपके पस bread crumbs नहीं है आप वर्मी सेली से भी कोट कर सकते हैं देखिए बहुत अच्छे crispy बनते हैं सब तरफ इदो कवर कर देजिए इस तरह से हमने अपने तील गरम हो चुका है बॉल्स अलग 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 तरके डालेंगे उपर इस तरह से हलका हलका ओल डालेंगे अब इन्हें स्पून की मदद से तर्न करते जाएंगे सब तरफ से लाइट ब्राउन होने तक हम फ्राइ करेंगे अच्छे रहें अच्छी रहें हैं इस तरह से कलर चेंज हो गया है अच्छे से क्रिस्पी हो गया है कितने निकाल रहें है देखी कितने यामी हमारे परीवाल स्टार्टर रेसिपी रेडी है पाटी में भी आप इन्हें रख सकते हैं, सभी गैस्ट आपकी तारीफ ही करेंगे. I hope you like this recipe. Please do like, share and subscribe my channel. Cook with the best.